हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप सभी को मेरी तरफ़ से हरतालिका तीज की बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
मेरे शुभकामनाएँ कहाँ गई?
और मैं ना नहा धो के पूजा पाठ करके मंदिर से आ गई हूँ और बच्चे नहा रहे हैं, यहाँ पर रेडी हो रहे हैं स्कूल के लिए। टाइम हो रहा है साढ़े छः। तो बस अब चलती हूँ किचन की तरफ़, व्रत वगैरह सब एक तरफ़ और बच्चों की सेवा, पति की सेवा एक तरफ़, है ना। <laughs> हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, सुप्रभात, राम राम, राधे राधे। आप सभी को मेरा प्यारा सा नमस्कार। और आज है तीज, तो अब मेरा है तीज का व्रत। तो मैं सुबह यहाँ पर उठ गई हूँ और सबसे पहले मैं अपनी चोटी, मतलब बाल की चोटियाँ बना के रखती हूँ। रखती हूँ क्या, कभी कभार ऐसे बना लेती हूँ, मन करता है तो। तो मैंने बाल अच्छे से किए अपने ठीक ठाक और सुबह उठी हूँ तो आँखें थोड़ी सूजी हुई हैं। और यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ अपनी मेहंदी की, मैंने कुछ इस तरह ऐसी मेहंदी लगाई हुई है और आँखें देखिए कैसी सूजी हुई हैं। एक तो नींद भी नहीं पूरी हुई क्योंकि अभी टाइम हो रहा है तीन बज के थर्टी टू मिनट, मतलब थ्री थर्टी टू हो रहे हैं यहाँ पर और मैं उठ गई हूँ। क्यों उठ गई हूँ फ्रेंड्स, मैं वीडियो में आगे बताती हूँ। तो यहाँ पर उठ गई हूँ, चल दी हूँ अपने काम में, मैं लग गई हूँ। तो स्वागत है एक बार सबसे पहले आप सभी का हमारे वीडियो में। और जो हमारे नए व्यूवर्स हैं, प्लीज़ से प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करके जाएं अगर वीडियो अच्छी लगे तो, नहीं तो लाइक तो कर ही सकते हैं। प्लीज़ आप लोग लाइक नहीं करते हो, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, प्लीज़ लाइक कर दिया करें। तो यहाँ पर मैं निकाल रही हूँ अपने लिए साड़ी, क्योंकि आज है तीज का व्रत। तो अभी मैं चादर सही कर रही थी बेड का, तो मैं सोची लगे हाँ साड़ी निकाल लूँ, क्योंकि फिर नहीं तो बेड खोलना पड़ेगा तो चादर फिर ठीक करनी पड़ेगी। तो मैं उठ गई हूँ इसलिए तीन बजे, क्योंकि तीज का जो हमारे यहाँ हरितालिका तीज का व्रत मनाया जाता है हस्बैंड जी के लिए। तो क्या होता है फ्रेंड्स कि उसके लिए ना सुबह सुबह स्नान किया जाता है, मतलब चार बजे के पहले आप स्नान कर लो। तो बस मैं यहाँ पर उठ गई हूँ। तो उठते ही अगर मैं नहाऊँगी तो मेरी बॉडी रिएक्ट करेगी, मतलब बॉडी में मेरे पेन होने लगेगा, बहुत ज़्यादा जकड़ जाएगी। तो बस मैंने रात को सारा काम निपटा लिया था और यहाँ पर झाड़ू पोछा छोड़ दिया था, क्योंकि मैं इसी बहाने थोड़ा सा ना बॉडी मेरी गर्म हो जाए। गर्म मतलब कि जो खून का दौरान होता है ना बॉडी में, वो हो जाएगा नॉर्मल, क्योंकि एसी में सोते रहो ना तो वैसे ही शरीर ठंडा रहता है और नहा लो एकदम से तो ये सब मिक्स हो जाता है तो मेरे को सूट नहीं करता। और दूसरी बात फ्रेंड्स, मैं एसी में आज नहीं सोई थी इसीलिए क्योंकि मेरे को सुबह उठ के नहाना था। सुबह नॉर्मली छः सात बजे नहा लो चल जाता है, लेकिन उस टाइम भी उठने के एक दो घंटे बाद ही नहाओ तो नहीं तो मेरे को मतलब बॉडी मेरी रिएक्ट करती ही करती है। तो ये व्रत शुरू होता है तीन बजे से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कपड़े मशीन में लगाने थे तो मैं सोच रही हूँ कि लगा देती हूँ और मशीन तो आप सभी को पता है ऑटोमेटिक है तो अपने आप ये सेट कर दूँगी। जब पानी आएगा तो अपने आप ये वे उठा लेगी पानी और कपड़े धुल जाएँगे, क्योंकि उसके बाद ना कपड़े धोने का टाइम मुझे नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मैं झाड़ू पोछा करके कपड़े धो के और रेडी हो गई हूँ। रेडी हो गई हूँ मतलब नहा ली हूँ, अब नहा धो के हो रही हूँ फ्रेंड्स यहाँ पर रेडी। और बच्चे और हस्बैंड जी अभी हमारे सो रहे हैं तो मैं चुपचाप दूसरे कमरे में चली आई हूँ ताकि उन लोगों को डिस्टरबेंस ना हो। और यहाँ पर मैंने तीज के स्पेशल भजन सॉन्ग लगा दिए हैं भगवान जी के, शंकर जी शंकर भगवान जी के। तो बस फ्रेंड्स मेरे को ज़्यादा मतलब कुछ सजना संवरना ऐसे नहीं आता है, तब भी कुछ थोड़ा बहुत अपने आप कर लेती हूँ। तो मैं आज सोच रही हूँ कि चली जाऊँ मंदिर, क्योंकि मंदिर मैं बहुत कम जाती हूँ, बहुत कम मतलब मैं मंदिर अकेले जाती ही नहीं हूँ। तो अगर हस्बैंड जी जाएंगे साथ में तो ज़रूर जाऊँगी, देखती हूँ ये क्या करते हैं, वॉक करने जाते हैं उधर ही, तो मैं साथ साथ मंदिर चली जाऊँगी। तो हमारे त्यौहार का सबसे फेवरेट चीज़ होता है ये महावर लगाना। तो जब हम सुहागिनी व्रत रहती हैं तो महावर ज़रूर लगाती हैं फ्रेंड्स, और ये हमारा कल्चर है। तो हम शहर में रहें या गांव में, अपने कल्चर को बहुत अच्छे से निभाते हैं, जो भी है हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ मैं दिल्ली में जहाँ रहती हूँ तो मैं देखती हूँ फ्रेंड्स, यहाँ लोग ना पायल पहनते हैं, ना बिछुए, ना चूड़ी, ना बिंदी, ना सिंदूर लगाते हैं। बहुत कम ऐसी लेडीज़ें हैं मतलब जो ये सब श्रृंगार करती हैं, लेकिन हम लोग अपने कल्चर को नहीं छोड़ते हैं। हमारा जो बना हुआ है अपना वो पूरा हम निभाते हैं, क्योंकि सुहागन का मतलब ही होता है सोलह श्रृंगार करना। तो बस हम यहाँ पर तैयार हो गए हैं, जैसे थोड़ा बहुत मेरे से बनता है, ज़्यादा मेरे को नहीं आता है। बस यहाँ पर फिर मैं चलती हूँ पूजा करने। तो पूजा में मैं भी सुहागिनों वाला ही सारा सामान माता रानी को, गौरा पार्वती माता को चढ़ाऊँगी। और ये व्रत फ्रेंड्स हमारा है जो पार्वती माता ने जो शंकर जी के लिए तप किया था, इतने साल व्रत रही, निर्जला व्रत रही, उसके बाद उन्हें उन्हें वर के रूप में शंकर जी मिले हैं। तो बस वही व्रत है। तो हमारी माएँ करती आई, दादी माँ माँ सभी करती आई हैं। तो जब शादी के बाद यह व्रत हम लोगों को भी रखवा दिया जाता है। तो ये व्रत हम लोग बड़ी खुशी खुशी करते हैं और बहुत अच्छा लगता है। ऐसा नहीं है कि मतलब बहुत से तो बोझ समझते हैं, पर नहीं, हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है। हर साल इस दिन का इंतज़ार रखता है, रहता है। भगवान सबका सुहाग अमर करके रखें। और ये हम गए थे मंदिर तो मंदिर में ना पोंछा लग रहा था। मैं सुबह सुबह ही चली गई थी फिर मंदिर तो मंदिर में लग रहा था पोंछा। काफ़ी बड़ा मंदिर है फ्रेंड्स तो मेरे से एक गलती हो गई कि मैंने शॉर्ट्स ना खाली हर पार्ट के भगवान जी का लिया। अगर दूर से खड़ी होके लेती ना तो पूरा मंदिर आता बहुत अच्छे से। तो यहाँ पर पूजा हो गई थी, पंडित जी पूजा करके बैठे हुए थे और जहाँ शंकर जी की चहली बनती है ना, जहाँ शंकर जी को नहलाते हैं, वहाँ पर वो साफ़ सफ़ाई कर रहे थे। तो मैंने बोला, चलो तब तक मैं फ़ोटो ही ले लेती हूँ पूरे यहाँ की। सो फ्रेंड्स, थोड़ी सी ये आप लोगों के साथ मैंने फ़ोटो यहाँ की शेयर कर दी है। और तीज के व्रत के दिन वैसे तो पहले लेना लड़कियाँ मायके जाती थीं, लेकिन अब सबकी ऐसी हो गई है व्यवस्था मतलब सब अपने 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 बच्चों को लेके शहर सिटी में पढ़ाने चली आई हैं ना। तो क्या होता है कि तीज के दिन भी माँ के पास नहीं जाती हैं बेटियाँ, नहीं तीज तो मायके की मनाई जाती है। बहुत सारी लड़कियाँ पहले इकट्ठा होती थी मायके में, हमने ये चीज़ नोटिस की है कि जब से हमारी शादी हुई मतलब हमारी क्या, हमारे यहाँ इतनी लड़कियाँ हैं फ्रेंड्स, मायके में बहुत सारी लड़कियाँ हैं। जब हमारी शादी नहीं हुई थी ना तो बहुत सारी लड़कियाँ जो दीदी लोग थी वो सब आती थी। मैं तो अकेली बहन हूँ, पर मेरे चाचा ताऊ की जो लड़कियाँ हैं ना वो आती थीं तो बहुत अच्छा लगता था। मम्मी लोग मौनी नहाती थी, जो तीन बजे नहाते हैं ना उसे मौनी बोला जाता है। तो हम लोग भी नहाते थे साथ में। व्रत तो नहीं रहते थे, व्रत तो मैं देखो शादी के बाद ही स्टार्ट की हूँ। तो बस अब तो कोई लड़कियाँ नहीं जाती, बहुत कम लड़कियाँ जाती हैं मायके। और यहाँ पर मैं मंदिर, घर, हर जगह पूजा पाठ करने के बाद फ्रेंड्स आ गई हूँ किचन में, क्योंकि बच्चों का है स्कूल तो उनके लिए कुछ ना कुछ बनाना होता है। और ये जो तीज का व्रत है फ्रेंड्स, ये निर्जला रहा जाता है। यहाँ पर मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ आलू पराठा, क्योंकि इतना जल्दी सब्जी वब्जी तो कुछ बना नहीं पाऊँगी, क्योंकि बच्चों को जाना है सात बजे स्कूल। तो मैं सुबह तीन तीन बज के बत्तीस मिनट का मैंने आपको टाइम दिखाया था, तब से उठी हूँ और अभी लगी हूँ कंटिन्यू। तो यहाँ पर मैं मंदिर गई थी छः बजे के लगभग, पति देव जी को बोला कि चलो चलते हैं, तो वो पार्क उधर चले गए हैं और मैं चली आई हूँ घर। तो उसके बाद यहाँ पर मैं किचन में बना रही हूँ फटाफट बच्चों को पराठा। और बच्चों को मैं बोल के गई थी कि तुम लोग रेडी हो जाना, नहा धो लेना। और ये मैं लाई हूँ फ्रेंड्स एक पूड़ी छानने की मेरी जो <laughs> कलछी होती ना वो टूट गई थी, तो ये लाई हूँ। तो छोटी छोटी चीज़ें ना अपने किचन में सजोते रहो तो मेरे को बड़ा अच्छा लगता है। एक है लेकिन वो ज़्यादा बड़ी है तो मैंने ये वाली ली थी। यहाँ पर बस मैं आलू भर के मसाला ऐसे बना रही हूँ बच्चों को पराठा, बच्चे भी खुश और मैं भी जल्दी से बना दूँगी तो वो टाइम से स्कूल पहुँच जाएंगे। तो फ्रेंड्स यही रहा मेरा वीडियो जो तीज का था, और फिर पूरे दिन का आगे का मैं नहीं बनाई क्योंकि बहुत बड़ा हो जाता। और यहाँ पर फिर मैं धुले रखे थे बर्तन तो उसको कर दी थी सेट। और ये फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने लगाई है मेहंदी, मतलब मेहंदी मंगाई थी ये ऑनलाइन।
मेहंदी डिज़ाइन। तो मेरे को ना वैसे मैं उल्टे हाथ में मेहंदी लगा लेती हूँ सीधे हाथ से, पर सीधे हाथ में मेहंदी उल्टे हाथ से कभी कभार बन पाती है अच्छी, कभी कभार मूड नहीं होता है। तो मैंने सोचा इसके सहायता से ना, इसकी हेल्प से मैं दोनों हाथों में मेहंदी अपने आप लगा लूँगी। तो ये मीशो से मैंने मंगाया है, तो आज ही आ गया था और मेरे को पता नहीं था, इसलिए मैंने ना कल रात को बारह बज रहे थे तकरीबन, और मैंने ना ये हाथ में गोल गोल गोला रखा क्योंकि मेहंदी लगाने का बिल्कुल मूड नहीं था, कुछ तबीयत सही नहीं चल रही थी इस टाइम। तो मैंने तब भी गोल गोल गोला ऐसे रख लिया था हाथ में। मेरे को पता होता, मैंने ध्यान ही नहीं दिया कि ये किस दिन आएगा, नहीं तो मैं आज लगा लेती इसको। तो ये जब भी लगाऊंगी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो ये चौदह पीस है, फोर्टीन पीस है फ्रेंड्स, और बहुत अच्छी डिज़ाइन आई है। और ये देखिए मैंने गोला लगा लिया था ऐसे ही ना, ये <laughs> मन नहीं कर रहा था तब भी मैंने नहीं लगानी तो ज़रूर है तीज की मेहंदी, तो मैंने बस ऐसे लगा ली थी। तो मैंने सोचा ये आ ही गया है ना, तो आप लोगों के साथ इस वीडियो में मैं शेयर कर देती हूँ। और बच्चे अभी चले गए हैं मेरे स्कूल, पतिदेव मेरे तैयार हो रहे हैं। वीडियो कैसी लगी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से। Bye bye.